साथियों, आज इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं B A B S C B com B B A B C A प्रथम वर्ष का जो आधार पाठ्यक्रम यानी Foundation Course है First Year का, उसका थर्ड पेपर पर्यावरण अध्ययन और Environmental Education, उसकी जो यूनिट थर्ड है पर्यावरण प्रदूषण प्रबंधन एवं सामाजिक मुद्दे यानी environmental pollution management and social issue. इसका जो फर्स्ट पार्ट है पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार, इसको हम इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में आज हम पढ़ने वाले पर्यावरण कानून एवं अधिनियम, पर्यावरण सुरक्षा एवं संरक्षण विधान, environmental law and legislations, protection and conservation acts. तो यहाँ पर हम इसका थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन भी देखेंगे और फिर ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को भी हम लोग सॉल्व करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहिएगा, हम दोनों पोर्शन को बैक टू बैक समझेंगे और सॉल्व करेंगे। और यहाँ पर हम हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में इसको देखने वाले हैं। पर्यावरण कानून एवं अधिनियम की बात करें तो यहाँ पर कुछ लॉज दिए हुए हैं, जैसे जल प्रदूषण संबंधी कानून कौन-कौन से हैं। तो पहला दिया हुआ रिवर बोर्ड्स एक्ट 1956, याद रखिएगा इन सबको। दूसरा है जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974, जल उपकर अधिनियम यानी प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण 1977, यानी दो बार बनाता है, 74 में बना और 77 बना। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 में बना, यानी Environmental Protection Act 1986। वायु प्रदूषण संबंधी कानून की बात करें तो एयर Pollution लॉ कौन-कौन से हैं, ये अभी तक थे हमारे वाटर Pollution वाले, अब एयर Pollution की तरफ आ जाते हैं। इसमें factory act 1948, inflammables substances act 1952, वायु प्रदूषण अधिनियम 1981, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, ये तो हमारे हो गए वायु प्रदूषण संबंधी। अब आते हैं हम लैंड Pollution लॉ यानी भूमि प्रदूषण संबंधी एक्ट कौन-कौन से हैं। Factories act 1948, industrial development and regulation act 1951, insecticide act 1968, urban land act 1976। इसके बाद आते हैं हम लैंड के बाद में यानी धरती के बाद में वन तथा वन्य जीवों संबंधी कानून की तरफ। फॉरेस्ट conservation एक्ट 1960 में आया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 में आया, फॉरेस्ट conservation एक्ट 1980 में आया, फिर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट संशोधन होकर 1995 में आया, और जैव विविधता अधिनियम यानी बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 यानी 2002 में आया। तो ये कुछ लॉ है, इन लॉ को हम विस्तार से देखते हैं। थोड़ा वीडियो बढ़ाना हो जाए इसलिए हम क्या करेंगे, इसको बीच बीच में स्किप करते चलेंगे। जो स्क्रीन पर जो थ्योरेटिकल पोर्शन दिया वो आप इसको पढ़ सकते हैं। जल प्रदूषण अधिनियम 1974 और 1977 निरंतर बढ़ते के प्रति सरकार का ध्यान निरंतर जो जल प्रदूषण हो रहा उसको बढ़ते हुए देखकर जो सरकार का ध्यान 1967 के दशक में गया और 1963 में गठित समिति ने जल प्रदूषण निवारण व नियंत्रण के लिए एक केंद्रीय कानून बनाने की सिफारिश करी। तो कब करी? 63 में सिफारिश करी। 1969 में केंद्र सरकार द्वारा एक विधेयक तैयार किया गया जो कि सदन में पेश किया गया। पहले इन उद्देश्यों के कारण सरकार द्वारा इस प्रकार बताया गया कि उद्योगों की वृद्धि तथा शहरीकरण की बढ़ती प्रवृत्ति के फलस्वरूप हाल ही में वर्षों में नदी तथा दरियाओं में प्रदूषण की समस्या काफ़ी आवश्यकताओं में महत्वपूर्ण बन गई है। अतः इस आश्वासन को देखते हुए उन्होंने एक एक्ट बनाया। अब वो एक्ट क्या है और कब बना उसकी तरफ चलते हैं। यह विधेयक, यदि आप इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थी हैं तो ये जो पोर्शन है इंग्लिश मीडियम का, इसको पॉज करके रोक कर आप इसको पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं। यह विधेयक 30 नवंबर 1972 में बना। याद रखना विद्यार्थियों, कब बना यह विधेयक? नाइन तीस नवंबर 1972 को संसद में प्रस्तुत किया गया। दोनों सदनों में पारित होकर इस विधेयक को 23 मार्च 1974 को राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली, जो किस नाम से जाना गया? जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 कहलाया। और इसे कब लागू किया गया पूरे देश में? तो 26 मार्च 1974 को पूरे देश में लागू किया गया। ये जो डेट्स है इनको आपको नोट डाउन करना होगा, याद रखना होगा। तो हम क्या कह सकते हैं इसको कब एप्लीकेबल हुआ? तो this act is deemed to be applicable throughout the country with effect from March 26 1974। तो राष्ट्रपति की सिग्नेचर कब हुई थी? तो 23 मार्च 1974 में। और एप्लीकेबल कब हुआ पूरे देश में? 26 मार्च 1974 में एप्लीकेबल हो गया। आगे चलते हैं, ये 74 एक्ट था। उसके बाद में इस एक्ट में कुछ संशोधन किए गए और फिर नया एक्ट आया 1977, जिसको राष्ट्रपति ने दिसंबर उन्नीस सौ सतहत्तर में मंजूरी दी और फिर इसको भी जारी किया गया। तो उसी संशोधन जो 1974 था उसमें कुछ संशोधन करके एक नया एक्ट लाया गया, जल प्रदूषण को रोकने में जल प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम इसको नाम दिया गया। आगे चलते हैं हम इसकी तरफ, इससे निकलकर अब नेक्स्ट है लॉ की तरफ, एयर पॉल्यूशन एक्ट 1981। बढ़ते औद्योगिकरण के कारण पर्यावरण निरंतर हो रही वायु प्रदूषण की समस्याओं को रोकथाम के लिए जून 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा स्टॉकहोम स्वीडन में मानव पर्यावरण सम्मेलन का आयोजन किया गया। और इसी भूमिका को देखते हुए, इसी को ध्यान में रखते हुए भारत में जो एक लॉ बनाया गया, क्या था? यह 29 मार्च 1981 को पारित हुआ, टाटा 16 मार्च 1981 में लागू किया गया। ये कब पारित हुआ? 1981 में 29 मार्च को। और भारत में कब लागू हुआ? 16 मई 1981 में इसको लागू किया गया। एक्ट का नाम क्या था? Air pollution and control act, यानी वायु प्रदूषण एवं नियंत्रण एक्ट 16 मई 1981 को लागू किया गया। आगे देखते हैं तो 1987 में इस अधिनियम में शोर प्रदूषण को भी शामिल किया गया। जो है, जो, जो ध्वनि प्रदूषण होता है ना, उसको भी एयर पॉल्यूशन के अंतर्गत रखा गया। और क्या कहा गया? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को ही वायु प्रदूषण अधिनियम लागू करने का अधिकार दे दिया गया। इसको कहाँ दे दिया गया? तो अनुच्छेद 19 के तहत केंद्रीय बोर्ड को मुख्य राज्य बोर्डों के काम के साथ तालमेल बिठाने का अधिकार उसके अंदर दिया गया। कौन से अनुच्छेद के अंदर साथियों? 19वें अनुच्छेद के अंदर इसको दिया गया। एयर पोल्यूशन की बात हो रही है। आगे चलते हैं, एयर पोल्यूशन से जानते हैं एयर पोल्यूशन में क्या होगा कि उसके विरुद्ध जो कार्रवाई की जाएगी, स्क्रीन पर चल रहा है, आप इनको पढ़ सकते हैं वीडियो को रोक कर। आगे चलते हैं वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। अब इसमें इसको, इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। 1972 में भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम पारित किया गया। भारत जीव जंतुओं और वनस्पतियों की समाप्ति होने के खतरे की बड़ी प्रजातियों तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी समझौते 1976 का सदस्य बना। देखो हुआ क्या था कि ये जो 72 लॉ है, उससे पहले उसके बाद में क्या हुआ कि भारत 1976 में उसने अंतर्राष्ट्रीय समझौता किया और उसके उसके हस्ताक्षर किए और वहाँ पर सदस्य बन गया। क्या था उसकी तरफ, उसकी तरफ चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को का मानव और जैव मंडल कार्यक्रम भी भारत में चलाया गया। यूनेस्को ने एक कार्यक्रम चलाया था, क्या था? तो वो था संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन का कार्यक्रम था। अब इसके अंदर क्या था, इसके अंदर बात करते हैं। यहाँ पर सिंह के संरक्षण के लिए 1972 में, बाघ के संरक्षण के लिए 1973 में और मगरमच्छ के लिए उन्नीस सौ चौरासी में तथा भूरे रंग के हिरण के लिए ऐसी परियोजनाएँ चलाई गई। ठीक है, ये किसके आधार पर थे? यूनेस्को के आधार पर थी। तो वन्यजीव संरक्षण अधिनियम यानी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस नाम से जाना जाता है? 1972 के नाम से जाना जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? जो प्रजातियां विलुप्त हो रही है उन प्रजातियों का संरक्षण करना था। अब होता क्या है उसकी तरफ चलते हैं। वन्यजीव परामर्श बोर्ड का गठन, उसके कार्य तथा अधिकार सुनिश्चित करना। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर को अधिक व्यावहारिक व प्रभावी बनाने के लिए इसमें वर्ष 1986 तथा 1991 में कुछ संशोधन किए गए। अब इसमें संशोधन जो किए गए उसमें क्या था कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम की सफलतापूर्वक क्रियान्वयन करने के लिए वन्यजीव संरक्षण निर्देशक दिल्ली, मुंबई, कोलकाता व चेन्नई के चार उप निर्देशकों की व्यवस्था की गई। ठीक है, ये इसकी खास बात है। अब वन्य संरक्षण अधिनियम 1980 क्या था? वन संरक्षण यानी फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, 1980 ये पारित किया गया अधिनियम था। इस अधिनियम क्या था कि जो वन है उनको क्या करना है, जो उनकी संख्या लगातार घट रही है, जंगलों की संख्या, फॉरेस्ट की संख्या लगातार कम हो रही है, उसको बरकरार रखने के लिए इसको लागू किया गया था।
देखते देश की स्वतंत्रता के पश्चात राष्ट्रीय वन नीति 1952 घोषित की गई थी, लेकिन वनों के विकास तथा कोई विशेष ध्यान नहीं दिया गया। 1970 के दौरान अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण के प्रति चेतना की जागृति का विकास होने पर वन संरक्षण को भी बल मिला। कब? तो वन संरक्षण अधिनियम 1918 का इस दिशा में विशेष योगदान रहा। सन 1951 से 1980 के बीच में वन भूमियों का अपरदन यानी उसका खत्म होना कितना हुआ? 1.5 लाख हेक्टेयर प्रति वर्ष था, जबकि इस अधिनियम के लागू होने के पश्चात भूमि का अपरदन पचपन हजार हेक्टेयर रह गया, यानी कि कम हो गया। इस अधिनियम को अधिक प्रभावी ढंग से क्रियान्वित करने के लिए इसमें वर्ष 1988 में कुछ संशोधन किए गए। आगे बात करते हैं ध्वनि प्रदूषण नियंत्रण, नॉइज पॉल्यूशन कंट्रोल, इसके बारे में क्या बात है तो उसकी तरफ चलते हैं। वायु प्रदूषण और निवारण तथा नियंत्रण अधिनियम कौन सा कहलाता है? 1981 कहलाता है। में सन 1987 में कुछ संशोधन किए गए। वायु प्रदूषकों की परिभाषा के अंतर्गत इसमें शामिल किया गया, यानी ध्वनि प्रदूषक को भी वायु प्रदूषक में रख दिया गया था। अब आगे चलते हैं तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा 6 के अधीन भी ध्वनि प्रदूषण, ध्यान रखना साथियों, इसको नोट डाउन कर लेना। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा 6 के अधीन भी ध्वनि प्रदूषक सहित वायु तथा जल प्रदूषकों की अधिकता को रोकने के लिए कानून बनाने का प्रावधान किया गया। इस प्रयोग करते समय ध्वनि प्रदूषक अधिनियम 2000 पारित किया गया और इसमें भारतीय दंड संहिता की धारा दो सौ अड़सठ तथा 290 का प्रयोग इसके अंदर किया जा सकता है। पुलिस अधिनियम के अंदर क्या करती है कि 1861 के अंतर्गत पुलिस अधीक्षक को अधिकृत किया गया है कि वह त्योहार उत्सवों के दौरान गलियों में संगीत को नियंत्रित कर सके। जो तेज आवाज़ में जो लाउड स्पीकर्स बजते हैं, जो डीजे बजते हैं, उसका नियंत्रण किया जा सकता है। यदि आप उससे परेशान हैं तो आप जाकर पुलिस में शिकायत कर सकते हैं, तो वो नॉइज़ पॉल्यूशन के अंतर्गत आता है तो उसको रोक दिया जाता है। नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। प्रथम मानव सम्मेलन 5 जून 1972 को कहाँ पर हुआ था? स्टॉकहोम में हुआ था। इसी से प्रभावित होकर भारत ने पर्यावरण के संरक्षण के लिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया। क्या था इस अधिनियम में? 26 धाराएं थी जिन्हें 4 अध्यायों में बांटा गया था। यह कानून पूरे देश में 19 नवंबर, साथियों याद रखने का, यह कानून पूरे देश में 19 नवंबर 1986 में लागू किया गया था। Environmental Protection एक्ट 1986 के नाम से जाना जाता है। स्क्रीन पर चल रहा है, डिटेल्स आप इसको पढ़ सकते हैं वीडियो को रोककर। आत्म बायोडायवर्सिटी कन्वर्जन एक्ट 2000। भारत विश्व में जैव विविधता के स्तर पर कौन से स्थान पर आता है? ध्यान रखना साथियों, 12वें स्थान पर आता है। अकेले भारत में क्या खास बात है भारत की, देखना पैंतालीस हजार पेड़ पौधे हैं भारत के अंदर, यह भारत की खास बात है। और 81,000 यानी इक्यासी हजार जानवरों की भारत के अंदर प्रजातियां पाई जाती हैं, जो विश्व की लगभग 7.1% वनस्पति तथा 6.5% जानवरों की प्रजातियों में से है। यानी 100% की बात करें तो भारत अकेला कितना लेके बैठा है वनस्पतियों में 7.1 और जानवरों के अंदर कितना 6.5।
जैव विविधता संरक्षण हेतु केंद्र सरकार ने 2000 में एक राष्ट्रीय जैव विविधता संरक्षण क्रियान्वित योजना शुरू की, जिसमें गैर सरकारी संगठन, वैज्ञानिक, पर्यावरणविद तथा आम जनता को भी शामिल किया गया। इसी प्रक्रिया में सरकार ने जैव विविधता संरक्षण कानून 2002 पास किया, जो कि इस दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम था। तो ये बायोडाइवर्सिटी एक्ट है 2002। उसके बाद आते हैं राष्ट्रीय जल नीति, नेशनल वाटर पॉलिसी है 2002 में ये भी लागू हुई है। क्यों हुई है उसकी तरफ चलते हैं। तो राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद ने 1 अप्रैल 2002 को राष्ट्रीय जल नीति पारित की। इसमें जल के महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में बात की गई। ये बिंदु नीचे, पॉइंट्स नीचे दे रखे हैं, इनको आप वीडियो को रोककर आप पढ़ सकते हैं। राष्ट्रीय पर्यावरण नीति, पर्यावरण तथा वन मंत्रालय ने दिसंबर 2004 में राष्ट्रीय पर्यावरण नीति लागू की। 2004 में ड्राफ्ट तैयार की, इसकी प्रस्तावना की गई। सर्व समस्याओं को देखते हुए इसका व्यापक पर्यावरण नीति की आवश्यकता थी। साथ ही वर्तमान पर्यावरण नियमों तथा कानूनों में वर्तमान समस्याओं के संदर्भ में संशोधन की आवश्यकता को भी दर्शाया गया। इसके कुछ पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पर इसको अप्लीकेबल किया गया। स्क्रीन पर चल रहे हैं, आप वीडियो को रोककर इन सबको डिस्कस कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आगे चलते हैं। वन अधिकार अधिनियम 2006, 18 दिसंबर 2006 को यह पास हुआ था। कौन सा? फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006। ये स्क्रीन पर चल रहा है, इसके बारे में डिटेल्स आप इस वीडियो को रोककर पढ़ सकते हैं। किसके अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आता है। अब जो हम लोगों ने पर्यावरण कानून व नियम पढ़े उनको एक बार मैं दोहरा देता हूँ, फिर हम इसके एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। जल प्रदूषण संबंधी कानून क्या था? रिवर बोर्ड्स एक्ट 1956, जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1974, जल उपकर प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम 1977, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। वायु प्रदूषण संबंधी कानून की बात करें तो फैक्ट्रीज एक्ट 1948, इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेज एक्ट 1952, वायु प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी एटी वन, पर्यावरण अधिनियम 1986, भूमि प्रदूषण संबंधी कानून फैक्ट्रीज एक्ट 1948, इंडस्ट्रियल अधिनियम 1951, insecticide act 1968, urban land ceiling and regulation act 1974, one तथा वन्य जीवों संबंधी कानून की बात करें तो फॉरेस्ट conservation act 1960, wild life conservation act 1972, forest conservation act 1980, wild life protection act 1995, जैव विविधता अधिनियम 2002, प्रदूषण निवारण अधिनियम 1981, जैव विविधता अधिनियम 2002, पर्यावरण अधिनियम 1986, वन संरक्षण अधिनियम 1980, भारतीय वन अधिनियम 1927, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम 2010, पौधों किस्मों तथा कृषक अधिकार संरक्षण अधिनियम 2001, सार्वजनिक दायित्व बीमा अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी यानी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006, जल प्रदूषण निवारण एवं संशोधन अधिनियम 1974, वन्य जीव संशोधन अधिनियम 2002, वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर और खतरनाक अपशिष्ट हैंडलिंग और प्रबंधन अधिनियम 1989। साथियों, इनको आप लोगों को थोड़ा सा याद रखना होगा सबके बारे में कि कौन सा एक्ट क्या कहलाता है और कब लागू हुआ। अब इसके हम ऑब्जेक्टिव Types Question की तरफ चलते हैं, वन बाय वन इन सबको डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, वन संरक्षण अधिनियम कब बना? 1980 में। किस वृक्ष को पर्यावरण संकट माना जाता है? किस वृक्ष को पर्यावरणीय संकट माना जाता है? यूकेलिप्टस को। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी आप अच्छे से जानते हैं? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्वेश्चन नंबर फोर, पर्यावरण की रक्षा कवच किसके कारण होता है? तो ओजोन लेयर के कारण होता है। पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम कब बना? 1986 में। जल संरक्षण एवं प्रदूषण नियंत्रण अधिनियम 1974 में। अनुच्छेद इक्यावन एक पर्यावरण की सुरक्षा मूल कर्तव्य का उल्लेख किस किस अनुच्छेद में किया गया एवं संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जोड़ा गया? तो अनुच्छेद इक्यावन ए तथा बहत्तरवें संविधान संशोधन के अंदर इसको जोड़ा गया। ध्यान रखना साथियों, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो भोपाल में। वन अनुसंधान संस्थान केंद्र कहाँ पर है? तो देहरादून में। दोनों में अंतर है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान यानी Indian Institute of Forest Management Bhopal में और forest research institute centre Dehradun में। वर्षावन अनुसंधान rain forest research institute Jorhat. One अनुवांशिक एवं वृक्ष प्रजनन संस्थान यानी forest genetics and tree breedings Coimbatore में। फॉरेस्ट प्रोडक्टिविटी सेंटर यानी वन उत्पादक केंद्र रांची में। भारत की प्रथम वन नीति यानी इंडियाज फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी 1984 में। गिद्ध संरक्षण परियोजना 2006 में। गेंडा संरक्षण परियोजना 1986 में, 87 में। कछुआ संरक्षण 75 में। बाघ संरक्षण 1973 में। केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो जोधपुर में। मरु मतलब, मरु का मतलब होता है डेजर्ट यानी रेगिस्तान। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष कहाँ स्थित? स्विट्जरलैंड में। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है 1986 में ओजोन परत के संरक्षण से। वियना समझौता कब हुआ? 85 में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में। सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? पृथ्वी शिखर सम्मेलन रियो डी जेनेरिया में। क्योटो प्रोटोकॉल संधि किस वर्ष लागू की गई? 2005 में। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस किस सम्मेलन में घोषित किया गया था? स्टॉकहोम सम्मेलन उन्नीस सौ बहत्तर में। मतलब उन्नीस सौ बहत्तर के बाद हर वर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। Tiger man of the India किसे कहते हैं? कैलाश सांखला को कहते हैं। भारत में हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है? तो ध्यान रखना साथियों, नाम याद रखना इनका, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन।
भारत के पारिस्थितिक के जनक कौन है? डॉक्टर रामदेव मिश्रा। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 दिसंबर को। विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? 3 मार्च को। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को। विश्व जल दिवस 22 मार्च को। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को। विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस 26 नवंबर को। ये क्वेश्चन कुछ हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं इससे प्रीवियस वीडियो में। राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस कब मनाया गया? 2 दिसंबर को। भारत सरकार ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम लागू किया था 1986 में। 37 क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक रेडियोधर्मी प्रदूषण किस राज्य में है? तो केरल में। नाभिकीय विकिरण अवपात से बचने के लिए क्या खाया जाता है? To avoid nuclear radiation collapse is eaten. मतलब ये जिस इलाके में आप, जैसे केरल में कोई व्यक्ति रहता है न्यूक्लियर पावर प्लांट के पास में, और तो उसको उन रेडिएशंस के साइड इफेक्ट से बचने के लिए क्या खाना चाहिए? तो पोटेशियम आयोडाइड उनको खिलाया जाता है। ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष परिणाम क्या है? तो ग्लेशियल जो है, यानी जो पर्वत, जो बर्फ के जो पर्वत बने हुए वो पिघलने लग गए। भारतीय वन सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो देहरादून में है, उत्तराखंड के अंदर। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र कहाँ है? तो अहमदाबाद गुजरात के अंदर। पर्यावरण का रक्षा कवच क्या कहते हैं? तो हम अच्छे से जानते हैं, ओजोन लेयर। भविष्य का ईंधन किसे कहते हैं? साथियों अवश्य याद रखना, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, भारत में सबसे अधिक वन किस प्रदेश में है? तो मध्य प्रदेश में आपको मिलेंगे। सबसे ज़्यादा जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में मिलती है। रेड डाटा बुक का संबंध किससे? विलुप्त के संकट से ग्रसित जीवों से। ग्रीन पीस क्या है? पर्यावरण योजना है। भारत का पर्यावरण शिक्षा केंद्र, ऊपर आ गया प्रश्न, रिपीट हो गया है, अहमदाबाद गुजरात में। वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया था? के एम मुंशी ने प्रारंभ किया था। ताजमहल की पीला पड़ना तथा उसके शरण होने का मुख्य कारण क्या है? तो एसिडिक रेन। फोटोकॉपी मशीन कौन सी गैस निकालती है? तो ओजोन। वायुमंडल में कौन सी गैस सर्वाधिक पाई जाती है? नाइट्रोजन। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईबी यानी यूनाइटेड नेशनल Environmental Programme का मुख्यालय कहाँ है? नैरोबी केनिया में। भारत का कौन सा राज्य टाइगर राज्य के रूप में जाना जाता है? ध्यान रखना साथियों, मध्य प्रदेश। राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र नागपुर महाराष्ट्र। चिपका आंदोलन के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? वनों की सुरक्षा, protection of forest. CO two, S O two, C O कौन से प्रदूषक है? एयर पॉल्यूशन से। पेन पी एन पर ऑक्सी एसिटिल नाइट्रेट क्या है? प्रथम प्रकार का वायु प्रदूषक है। इंदिरा गांधी वानिकी अकादमी कहाँ पर है? देहरादून में। विश्व का सबसे प्रदूषित नगर कौन सा है? तो ध्यान रखना साथियों, मैक्सिको सिटी। जलवायु परिवर्तन में किन गैसों को मुख्य भूमिका होती है? ग्रीन हाउस गैस। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में। भारत में वृक्षों का आदमी किसे कहा गया है? तो who is the known of the man of tree in India? Sunderlal Bahuguna, जो चिपको आंदोलन से संबंधित है। ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी का तापमान क्या होता है? बढ़ जाता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन में किन गैसों का संयुक्तन संयोजन होता है? तो क्लोरीन, क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन का होता है। ये थोड़ा सा गलत प्रिंट हो गया, इसको आप सही कर लेना। भारत सरकार द्वारा केंद्र में पर्यावरण विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई? 1980 में। देश के पारिस्थितिक अनुसंधान प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? तो बेंगलोर, कर्नाटका में। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 मार्च को। सबसे प्राचीन काल से उगाए जाने वाला फल वृक्ष कौन सा है? तो डेट अर्थात खजूर। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने प्रतिशत भूभाग पर वन होना अनिवार्य है? 33% पर। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल, क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। सफोकेशन क्या है? देखो आजकल ये वर्ड ज़्यादा प्रचलन में आ गया, हम बार बार बोलते हैं कि भैया सफोकेशन हो रहा है। तो सफोकेशन का मतलब होता है ऑक्सीजन की कमी का जीवों पर प्रभाव पड़ना। ऑक्सीजन की कमी जब किसी भी एक, एक एरिया में होती है तो उसको सफोकेशन कहा जाता है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर है? तो लखनऊ में। आगे चले question number 74, when did air prevention and control of pollution act 1981 come into the force? यानी हम कह रहे हैं कि जो एयर वायु प्रदूषण और नियंत्रण कंट्रोल एक्ट 1981 में बना तो कब लागू किया गया? तो 29 मार्च 1981 को लागू किया गया। When did the Indian forest act 1927 come into the forest? यानी कि जो फॉरेस्ट एक्ट है, यानी कि वन्य जीव एक्ट, वन वाला जो एक्ट है 1927 कब लागू किया गया? 21 नवंबर 1927 को लागू किया। व्हेन डिड द वाटर यानी prevention and control of pollution act comes into, यानी कि हम कहें कि पानी का जो है उसकी सुरक्षा करना और उसको प्रदूषण रहित करना कब लागू किया गया? तो 1974 में। When did the wild life protection act, जंगली जानवरों के प्रोटेक्शन एक्ट कब लाया गया उनको सुरक्षा के लिए? 20 जुलाई 1973 को। When did the forest conservation act 1980 कब लागू किया गया? तो ये 25 अक्टूबर 1980 को। भारत में लागू होने वाला पहला पर्यावरण संरक्षण अधिनियम क्या था? तो वो था जल संरक्षण अधिनियम। मतलब जितने भी अधिनियम आए ना, सबसे पहला कौन सा था? वाटर था। वन अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? तो जो हमने कहा कि जो फॉरेस्ट वाला है वो कब लागू किया गया था? 1980 यानी 1980 में। एक और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 82, वन संरक्षण अधिनियम को छोड़कर पूरे भारत में फैला हुआ है। तो जम्मू और कश्मीर को छोड़कर जो है ना, ए, जो हमारा फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है वो उस जम्मू कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू है। वन अधिनियम के प्रावधानों संरक्षण के लिए दंड का प्रावधान धारा तीन ए में। वन अधिनियम के अधिकार तथा सरकारी विभागों में अपराध के तहत धारा तीन बी में। और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम वर्ष कब अधिनियमित किया गया? तो उन्नीस सौ बहत्तर में अधिनियमित किया गया था। तो साथियों ये था हमारा B A, B S C, B com, B B A, B C A प्रथम वर्ष का आधार पाठ्यक्रम का तीसरा पेपर Environmental Education यानी पर्यावरण अध्ययन। उसका आप यूनिट थर्ड का सेकंड पार्ट आप यहाँ पर देख रहे थे, पढ़ रहे थे, समझ रहे थे। इसमें हमने थ्योरेटिकल पोर्शन और एमसीक्यू प्रश्नों को देखा था। आई होप वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है। आप लोग एक कंजूसी करते हैं, कौन सी कंजूसी? तो वीडियो को लाइक करने की और कमेंट करने की।
जब आप वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट करेंगे तो हमें एक मोटिवेशन मिलेगा और हम इसी तरीके से आपके लिए नए नए वीडियो लेकर आते रहेंगे। साथियों, फिर आपसे मुलाकात होगी। अपने दोस्तों के वीडियो को शेयर करें। नए वीडियो के साथ जल्दी आपसे मिलेंगे। धन्यवाद साथियों।